Hi guys, welcome back, this is Sanjiv Pandey. आप देख रहे हो EduMantra और यहाँ पर आज वो सारे बच्चों का जो क्वेरी है उसको आंसर कर देते हैं कि सर मैं Dummy Schools से हूँ, सर मैं हेल्थ इश्यूज की वजह से अपना 75% Attendence जो है वो नहीं पूरा कर पा रहा हूँ, ठीक है, या नहीं हो पा रहा है, ठीक है, या फिर आप पढ़ाई के रीज़न से आप 75% आप अटेंड नहीं कर पाए या जो भी था, अब आपको पता लगा है तो अब कैसे पूरा होगा, अभी 50% नहीं है तो अभी पूरा भी स्कूल जाऊँगा तो नहीं हो पाएगा। प्राइवेट स्कूल्स में है, मतलब प्राइवेट स्कूल का मतलब प्राइवेट कैंडिडेट है, है ना, जो, अम, अलग से एग्जाम देते हैं बिना स्कूल जाए। तो इस तरह के जो केसेस हैं इनके लिए क्या होगा, क्या किया जा सकता है, what is the best thing, मैं आपको बताता हूँ। और थोड़ा सा अभी इसको सेटल हो जाओ, ठीक है, इस चीज़ को लेके ना एकदम परेशान होने की जरूरत नहीं है। कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा। और जो सीबीएसई के लिए आप जो ये हेट्रेड फैला रहे हो ना, मतलब कि आई, uh, सीबीएसई हेट बटन, और ये इतने सारे लोग उसको लाइक कर रहे हैं, CBSE need to understand, uh, C, uh, worst CBSE schools are, how worst CBSE schools are, उसके ऊपर आप ये चीज़ कर रहे हो, ठीक है। और, uh, who hate CBSE, the worst education system, तो इस तरह की जो चीज़ें आप जो कर रहे हो, देखो अपने कंसर्न्स को लिखना वो चीज़ समझ में आती है, लेकिन जब आप इस तरह की चीज़ें करते हो, this is not something जो आपको हेल्प करेगा, ठीक है। अब सीबीएसई क्या है मैं आपको थोड़ा सा पहले बता दूं, मतलब वैसे तो पता है आपको, लेकिन जब आप इन कमेंट्स को कर रहे हो तो आप ये समझो कि ये 75% का Attendence कोई पहली बार नहीं आया कि हाँ अभी, अ, एग्जाम नज़दीक है और अभी, अभी अनाउंस कर दिया कि 75% Attendence, ऐसा नहीं है, पहले से था, ठीक है। शायद आपको भी पता भी था कि हाँ 75% Attendence होना चाहिए, ईमानदारी से बताओ पता था कि नहीं? अगर पता था तो ये जो सर्कुलर है ये स्कूल्स के लिए है, और स्पेशली ये इसलिए याद दिलाया जाता है समय समय पे स्कूल्स को कि भाई वो जो है, अ, जो 10वीं और 12वीं वाले बच्चे हैं जो Board Exam देते हैं उनको एकदम हल्के में ना ले, ठीक है, उनको पढ़ाएं ही ना और उनको उनका एग्जाम्स ढंग से कंडक्ट ना हो, ठीक है। तो इन चीज़ों को ऑब्वियसली होलिस्टिक डेवलपमेंट जब कहा जा रहा तो ये स्कूलिंग इज नेसेसरी है ना, कि एकदम से बच्चा स्कूल नहीं जा रहा, तो इन चीज़ों को अवॉइड करने के लिए करा जाता है। अब वो स्कूल लेवल पे कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है वो अलग-अलग स्कूल्स अपने अपने तरीके से करते हैं, चाहे जितना भी रूल हो, चाहे कोई भी बोर्ड हो, उसमें इसी तरीके से चीज़ें चलती है। अब जो आप बोलते हो ना वर्स्ट सी है सीबीएसई, सीबीएसई वर्स्ट बिल्कुल नहीं है। ये वो बच्चे से पूछो जो बच्चा स्टेट बोर्ड से 10वीं से 12वीं से निकलता है या दूसरी बोर्ड से निकलता है और तब उसको रियलाइज होता है कि भाई ये मतलब सिर्फ ऐसा नहीं है कि अगर कोई स्टेट बोर्ड एनसीईआरटी फॉलो कर रहा है तो बस वो बराबर हो गया, नहीं हो गया।
सीबीएसई जब ये कॉम्पिटेंसी क्वेश्चंस ला रहा है ना, आपने ये लिखा है कि एक तरफ तो कॉम्पिटेंसी क्वेश्चन ला रहा है और दूसरा, हालांकि मैंने बताया था इसमें, ठीक है, लेकिन अब उस चीज को समझो कि ये कॉम्पिटेंसी क्वेश्चन जो है ना, ये आपको ऐसे हेल्प करेंगे कि आप जब टेंथ ट्वेल्थ करके जब बाहर निकलते हो और अपनी लाइफ में आगे जाते हो ना, अपने करियर के लिए और आगे की जिंदगी में बहुत हेल्प करेगा ये। सीबीएसई भले ही सारे बोर्ड सब लोग एनसीईआरटी फॉलो करें उससे फर्क नहीं पड़ता, पर जिस तरीके का एग्जामिनेशन पैटर्न है और जो जो डायनेमिक नेचर है उसका, ये बहुत जबरदस्त है। और आपके सीनियर्स है ना, उनसे पूछ के देखना इस बात को, जो अभी इंजीनियरिंग में या मेडिकल में या किसी भी फील्ड में आगे जा रहे हो, उनसे पूछना, वो हमेशा सीबीएसई को बेस्ट कहेंगे। वो ना आईसीएसई की बात करेंगे ना किसी और बोर्ड की बात करेंगे। उसका कारण ही ये है the the type of exam, the dynamic nature, ठीक है। तो ये सब चीजें जो है ना उसको बेस्ट बनाती हैं। और तो आप आपको भी कहीं ना कहीं ये बात पता है और इसलिए आप सीबीएसई में पढ़ रहे हो। ये तो मतलब हम लिखते हैं मस्ती मजाक में, वो बातें अलग है, लेकिन इसको सीरियसली मत लेना बिल्कुल भी, ठीक है। और अगर सीरियस सीबीएसई ने सीरियसली लिया तो फिर अलग हो जाएगा वो मामला, ठीक है। तो अब खैर हम आते हैं अपने पॉइंट पे कि ये सीबीएसई बेस्ट है, ये मान के चलो पहली बात। कॉम्पिटेंसी क्वेश्चन हो या जो भी बदलाव लाए जा रहे हैं वो आपकी बेटरमेंट के लाए जा रहे हैं, 75% भी उसी का हिस्सा है। अब सर जिनका 75% Attendence नहीं है वो क्या करें, ये बड़ा पॉइंट है कि अगर कोई ऐसा बच्चा है <clears throat> जो वाकई में बीमार था या मेडिकल इश्यूज की वजह से वो साल भर अटेंड नहीं कर पाया या उसका Attendence 40-50% से भी कम है, तो वो क्या करे, जेन्युइन सीरियस चीज है। अब ऐसे में अगर वो स्कूल मतलब बोर्ड उसको एग्जाम अटेंड करने नहीं देता तो वो गलत है, ठीक है। और या कोई ऐसा बच्चा है जो Dummy School में है, Dummy School वैसे बोलने के लिए आजकल बोलते हैं कि नहीं नहीं होना चाहिए, वो जो भी सवाल है पर है, एग्जिस्ट कर रहा है तो है, तो क्या करे, ठीक है। कोई प्राइवेटली एग्जाम में बैठ रहा है तो उसके लिए वो क्या करे। तो इन चीज़ों का, और ऐसे बच्चे भी हैं जो बड़ी तादाद में हैं, जो बीमार भी नहीं थे, मेडिकल इश्यूज भी नहीं थे, लेकिन पढ़ाई के रीजन से कि भाई उनको, जैसे ट्वेल्थ के बच्चे स्पेशली, वो बोर्ड्स के हिसाब से या जेई नीट के हिसाब से वो अपनी तैयारी अपने हिसाब से घर बैठ के कर रहे थे, अब क्या करें। तो ऐसे बच्चों के लिए मैं बस यही कहूंगा कि देखो इस ये चीज़ है ना, इतनी सीरियसली फॉलो हर जगह पे नहीं होती, लेकिन बहुत जरूरी है आपका अपनी स्कूल के साथ सिंक रहना। तो चाहे आप Dummy School में हो, चाहे आप रेगुलर स्कूल में हो, ठीक है, Attendence का अगर ऐसा पंगा हो रहा है तो सीधे सीधे आपको एक ही चीज करनी है, या तो खुद या तो अपने पेरेंट्स के साथ, ठीक है, अपने कंसर्न टीचर के पास जाओ, अपने क्लास टीचर के पास जाओ, या स्कूल की जो अथॉरिटी है, हेड मास्टर या जो भी होंगे उनके पास जाके और इस चीज़ का कंसर्न शो करो कि भाई मेरा Attendence तो कम है, अब क्या किया जा सकता है।
कैसे किया जा सकता है उस पर बात हो, ठीक है, और उसको सॉल्व किया जाए। और ये बहुत इजीली होता है, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। ये बहुत सदियों से होता आ रहा है और स्कूल्स उसको काफ़ी अच्छा मैनेज भी कर लेता है। बस यही है कि आप अननेसेसरी का स्कूल जाने से बहुत बेनिफिट्स ऑलरेडी हैं, तो अब जो आगे समय है ना आपके पास, उसको थोड़ा स्कूल में बिताओ, वहाँ वहाँ पर भी आप अपने टाइम को सही यूटिलाइज कर सकते हो। That is all up to you, ठीक है। ऐसा बिल्कुल मत बोलो कि यार बिल्कुल ही टाइम पास होता है, मेरा स्कूल तो बकवास है और ये वो, ये सब हमने बना रखा है, ठीक है। ऐसा था तो स्कूल ही क्यों जा रहे थे शुरू से, ठीक है। तो ये ये बात समझो कि अब जो समय बचा हुआ है उसको टीचर भी यही बोलेगा, अगर आप जाओगे ना क्लास टीचर के पास या जो भी आपको Attendence का चीज़ लग रहा है, तो वो भी आपको यही कहेगा, मोस्टली यही एडवाइस देगा कि देखो इस चीज़ को हम किसी तरीके से फिगर आउट कर लेंगे, लेकिन अब आपको आपके लिए इंपॉर्टेंट ये है क्योंकि अब तो स्कूल के पास ही है ना वो सारा Attendence और हिसाब किताब तो स्कूल के पास ही है, वो तो जनवरी में सबमिट करेंगे, ठीक है। तो इसमें बात यह है कि वो आपको क्लियर करवा सकते हैं, लेकिन आपका आपका जो आगे का जो समय है ना, जैसे वो यही कहेंगे कि ये जो नवंबर दिसंबर और अब जो समय है उसको आप प्रॉपरली स्कूल को फॉलो करो उसमें, ठीक है, स्कूल जाओ और चीज़ें करो। सो बेस्ट सोल्यूशन यही है कि आप जो है सीधे अपने, क्योंकि हर जगह पे नियम अलग अलग होंगे, हो सकता है कि आपके स्कूल में, आपके दोस्त के स्कूल में जो है वो अलाउ कर रहे हो, आपके वाले में थोड़ा ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो, ये सब चीज़ें ऐसी अप्लाई होती, ठीक है। और आ, मतलब जहाँ पर जेन्युइन है वहाँ पे कोई ऐसा इश्यूज नहीं होंगे, बिल्कुल पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है और इतना हेट करने की ज़रूरत नहीं है। सीबीएसई बेस्ट था, बेस्ट है और बेस्ट रहेगा, ठीक है। ये आपको अभी अभी समझ में नहीं आ रहा है, सच में बता रहा हूँ, ये बाद में समझ में आएगा, ठीक है। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, till then bye bye and yes, जय हिंद।